सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में और एक नए वीडियो में। सो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि आपको कोई भी mens physique से जुड़े, स्पेशली mens physique से जुड़े एंड इंडिया प्रो शो से जुड़े अपडेट मिस ना हो। So subscribe the channel now. So guys, Bhuwan Chauhan finally India पहुंच चुके हैं गाइस। एंड गाइस, क्या आप सो गाइस क्या आप एक्साइटेड हो या नहीं फॉर bhuwan chauhan? Because अभी अभी उन्होंने एक शो जीता है गाइस एंड उनके इंडिया प्रो शो को जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं एक्चुअली, because जैसा कि आपको पता है कि bilal ali भी नहीं खेलने वाले हैं ये शो। सो bhuwan chauhan के जीतने के चांसेस काफ़ी है because कोई भी बड़े कंपेटिटर नहीं है लाइनअप में फ़िलहाल के लिए। बट कुछ कह नहीं सकते गाइस because दस दिन बाकी है गाइस, कुछ कह नहीं सकते, कुछ भी हो सकता है, कोई भी बड़ा एथलीट खेल सकता है ये शो और क्या पता आंड्रे ड्यू भी टपक पड़े इस शो में और टाइटल जीत जाए। सो कुछ कह नहीं सकते। सो क्या होगा डेफिनेटली लाइनअप में कुछ कह नहीं सकते। सो फिलहाल के लिए लाइनअप तगड़ी नहीं है। So bhuwan chauhan I think जीतेंगे ये शो। सो और वो काफ़ी आराम से भी जीतेंगे गाइस because कोई भी बड़े एथलीट नहीं है, सिर्फ इंडियन प्रोस ही है जो कि आपको पता ही है उनकी साइज़ इतनी ज़्यादा नहीं है और उनकी और वो बेस्ट नहीं है एक्चुअली, जैसा कि आप bhuwan chauhan को देखोगे स्टेज में। सो bhuwan chauhan के लिए ये काफ़ी आसान आसान शो होने वाला है as compare to other athletes. But एक एथलीट है जो इस शो को जीतने के काबिल है और वो है इमरान खान गाइस, जो कि कुवैत से बिलोंग करते हैं। सो गाइस, इमरान खान अभी दुबई प्रो शो खेलेंगे फ़िलहाल और बट वो इस शो को खेलने के बाद वो इंडिया प्रो शो को ट्राई कर सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। सो, अगर आप उनकी फ़िज़िक देखोगे तो आपको पता लगेगा कि उनकी मसल जो है वो बहुत बड़े हैं गाइस, उनकी मसल बैलेंस काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं। एंड फ्रंट बॉडी की अगर बात करूँ तो उनकी फ्रंट बॉडी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती है गाइस। उनकी शोल्डर्स, स्पेशली उनकी चेस्ट एंड एब्स काफ़ी ज़्यादा रिप्ड एंड टाइट लगते हैं गाइस। एंड बैक तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है उनकी, उनकी बैक में वो मसल मैच्योरिटी है एंड सेपरेशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छे से निकल के आते हैं, स्पेशली उनकी मिड, मिड बैक एंड उनके रोम्बॉइड्स। सो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है उनकी फिजिक, फिजिक बट एंड साइज़ के मामले में काफ़ी अच्छे हैं, बट उनकी लेग्स में उतना साइज़ नहीं है गाइस, जिसके वजह से उनकी एक्स फ्रेम जो है, जो एक mens physique के लिए, mens physique डिवीज़न में खेलने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिसकी वजह से एक फिजिक उभर के आती है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव भी है, वो एक्स फ्रेम उनके पास ज़्यादा अच्छे से नहीं आती, जैसा कि आप bhuwan chauhan के पास देखोगे।
बिकॉज अगर आप bhuwan chauhan को देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि उनकी लेग्स में मसल मास काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से उनकी एक्स फ्रेम बहुत ही ज़्यादा उभर के निकल के आती है। जब वो स्टेज पे होते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि उनकी फ़िज़िक बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती है। ओवरऑल उनकी फ़िज़िक की बात कर रहा हूँ मैं। उनकी अगर आप लेग्स एंड अपर बॉडी की बैलेंस देखोगे वो बहुत हद तक काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जिसकी वजह से उनकी फ़िज़िक और ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखती है गाइस। एंड उनकी फ्रंट बॉडी एंड बैक की तो बात ही कुछ अलग है गाइस। सो सो देखते हैं क्या होता है इस शो में, बिकॉज हाइप तो बहुत ज़्यादा है गाइस। एंड इस शो की सो गाइस मज़ा तो आने वाला है इस शो में, बिकॉज बहुत ही ज़्यादा, बिकॉज इंडिया में प्रो शो हो रहा है पहली बार, एक्चुअली दस साल बाद हो रहा है बिकॉज सो देखने में मज़ा आएगा guys. I am so I am very excited for this show. So guys comment down ज़रूर करना कि ये शो कौन जीतने वाला है गाइस। सो तीस तारीख को होने वाला है show. So very good luck to all the Indian athletes specially. So guys आज का वीडियो ये पे ख़त्म करते हैं। So guys that is for this video. So guys अगर आपको ये वीडियो पसंद आया then make sure you like share and subscribe the channel. And subscribe करने के बाद बेल आइकन आएगा, उसको प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको कोई भी bodybuilding से जुड़े अपडेट मिस ना हो। सो, मिलते हैं in the next video. सो तब तक के लिए stay fit, stay healthy and peace out.